फ्रेंड्स, एक बड़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ थी आज हिंदू में। न्यूज़ क्या थी, मतलब जर्नलिज्म का कैसे हम कबाड़ किया जाता है। डाटा पॉइंट में जो है अक्सर आता है इस तरह की चीज़ें, nuts and bolts of the steel frame करके काफ़ी बड़ा मतलब जो डिस्प्ले हो रहा है। आ, मेरे को नहीं पता कि इन लोगों को कोई समझ भी है किसी चीज़ की या जर्नलिज्म की भी। आ, मुझे आज विनोद दुआ की याद आ रही है। हम लोग एक साथ थे कई साल पीजी मेंस हॉस्टल में। अब कहिए कि ये जो प्रेजेंट डे जर्नलिज्म जो है इसकी शुरुआत पीजी मेंस हॉस्टल से ही होती है। खैर, ये ये न्यूज़ क्या है? A newly recruited officer in the coveted Indian IAS in 2020 was most likely a male in his late 20s with a background in STEM, science, technology, engineering, mathematics. सही है। And belonging to North India, गलत है। The average age of an IAS officer jumped to 27 in the last decade from 23 in the 1950s in the past seven decades. A large chunk of officers have been recruited from North India. A large chunk. Over a fourth of IAS officers in India recruited till date have been residents of the North. और 25% जो है वो लार्ज चंक है, followed by the South 23%. कितना फ़र्क है दोनों में? While the gender gap has narrowed over time, women constituted only 27% of the IAS between 2010 and 2019. ये एक इस तरह की ऑब्जर्वेशन है जिसका कोई भी सिर पैर नहीं हो सकता, क्योंकि इस दौरान बहुत सारे चेंजेस आए हैं सिविल सर्विसेज में। There was a time till nineteen sixties दो ही सेंटर्स होते थे सिविल सर्विसेज के, एक आपका इलाहाबाद सेंटर था और एक आपका मद्रास था, जिसको आप चेन्नई कहते हैं। दिल्ली सेंटर भी नहीं था। सेवेंटीज़ से जो है जब दिल्ली सेंटर बनने लगा तो राउज आया और उसके बाद बाजीराम आया, तो दिल्ली सेंटर बनने लगा। और फिर बड़ा चेंज जो आया जब ओबीसी का रिजर्वेशन आया, और उतना ही बड़ा चेंज फिर आया जबकि आपके इंडियन लैंग्वेजेस में आप अटैम्प्ट कर सकते थे। उन सब की वेरिएशंस यहाँ कहीं नज़र आती हैं क्या? एकदम छिप जाती हैं।
उस वक्त जो था नाइनटीन सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ में जो पहली चॉइस हुआ करती थी लोगों की, दैट वाज आईएफएस। और मेजॉरिटी जो लोग क्वालिफाई करते थे वो साउथ इंडिया के होते थे, जो मद्रास सेंटर जब होता था तो इलाहाबाद में उससे कम होते थे काफ़ी, इससे रिफ्लेक्ट नहीं होता। उसके बाद ये जो स्टेम की बात कर रहे हैं, साइंस टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स से ज़्यादा बच्चे पास हो रहे हैं, ये तो अभी अभी का ट्रेंड है जब सी सेट को कंपलसरी किया गया था और उसके बाद से। उससे पहले तो यहाँ तक कि जो इंडियन लैंग्वेजेस के लोग हैं वो भी करीब वन थर्ड लोग पास होते थे। उससे पहले जब जब दो Optional होते थे तो एक वक्त सिर्फ एक था नाइन्टीज़ में, नाइन्टी, नाइन्टी वन, नाइन्टी टू आप कह लो, जब फिज़िक्स और मैथ्स वालों की भरमार थी। उससे पहले भी कभी नहीं, उसके बाद भी कभी नहीं। और ये हिसाब लगा रहे हैं कि अभी जो हैं मोस्टली इस कैटेगरी के हैं, अभी तो हैं ही, क्योंकि आपने आर्ट्स वालों की तो छटनी कर दी सी सेट में ही, और जो बचते हैं मोस्टली जो हैं नाइन्टी परसेंट नहीं तो एटी फाइव परसेंट कैंडिडेट्स जो अपीयर होते हैं वो इंजीनियर्स होते हैं। तो जाहिर है कि जो लोग पास होंगे उसमें से भी एक लार्ज चंक जो है इंजीनियर्स का होगा। तो मतलब इस इतना इरेशनल कंक्लूजन इन लोगों को UPSC की कोई नॉलेज भी नहीं है। हम्म क्या कह रहे हैं, eighteen eighteen percent share of women among six five seven five IAS officers recruited since nineteen fifty one. आज से तीस साल पहले दस परसेंट ग्यारह परसेंट होता था, जो कि इस साल बढ़ के ट्वेंटी थ्री परसेंट के करीब हो गया है। तो कहाँ रिफ्लेक्ट करती हैं ये स्टैटिस्टिक्स? हम्म और regional domination, the chart shows the region wise recruitment of IAS officers in each decade percentage wise since 1950s. Over the past seven decades, a large share of candidates have been recruited from the northern region for civil services, barring 1950s and 20,000, 2000, when they were predominantly from the south. वही मैं बात कर रहा हूँ, फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ में जो है वहाँ के थे, और फिर जब से ये ओबीसी कैटेगरी इंक्लूड हुई है तो एकदम से अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन हो गया है। एक चीज़ जो इसमें रिफ्लेक्ट नहीं होती लेट एटीज़ और अर्ली नाइन्टीज़ में सिर्फ बिहार से, ओनली फ्रॉम बिहार, वन फोर्थ लोग क्वालिफाई किया करते थे IAS में, जिसको ये ऑल इंडिया स्टैटिस्टिक्स बता रहे हैं। और यही नहीं, एक स्कूल नेतरहाट जो अब झारखंड में चला गया है, वहाँ से टॉप फिफ्टी में दस लोग तो आप मान के चलिए कि होंगे ही। तो क्या बताएंगे हिंदू वाले? हम्म, ये ग्राफ जो है, जो नीचे वाला लेफ्ट में जो है, ये बता रहा है कि डिफरेंस कम होता जा रहा है दोनों में। अब मानने की चीज़ है, लेकिन जो भी परसेंटेजेस हैं उसमें जनरल कैटेगरी के कितने हैं, S C, S T, O B C, अब तो आप इकोनॉमिकली बैकवर्ड भी जोड़ लीजिए, कोई भी होल फिगर जो हैं आपको सीधा सीधा जो है उस पर लेके नहीं जाएंगी। मैं हमेशा अपने स्टूडेंट से कहता हूँ कि वो तीन डिग्रीज होती है ना, good, better, best, bad, worse, worse, उसी तरह से होता है लायर, डैम लायर, स्टैटिस्टिक्स। और ये हिंदू का काम यही है। एनालाइज करिए खुद और फिर सोचिए कि हिंदू क्या कर रहा है। एक वक्त था जब एन राम एडिटर थे, आज से छः सात साल पहले, I was the first one to recommend Hindu, I think twenty five thirty years ago. Now I am the first one to say the opposite. Quality जिस तरह से गिरती है वो इसलिए कि मुझे जर्नलिज्म का भी एक्सपीरियंस है, मुझे सिविल सर्विस का भी एक्सपीरियंस है, तो ऑथेंटिकली कहना तो बनता ही है मेरा, ठीक है। तो इस तरह के जब भी आता है तो take it with a pinch of salt, सीधा सीधा मत उसको एक्सेप्ट कीजिए। डाटा किस तरह से बनाए जाते हैं, प्यू का सर्वे भी अभी आपने हाल ही में देखा है। अभी जो है आपने जो है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में जो आपने देखा है स्टैटिस्टिक्स, क्या देखा है कि sex ratio is tilting इनके इन टुवर्ड्स फीमेल्स, एक तरफ तो ये है, दूसरा सेक्स रेशियो एट बर्थ कम हो गई है। दोनों चीज़ें एक साथ कैसे हो सकती हैं? ये तो तभी हो सकती हैं कि साठ, सत्तर, अस्सी की उम्र में आदमी मर रहे हों और औरतें नहीं मर रही हों, या प्रोपोर्शनेटली बहुत ज़्यादा मर रहे हों। ऐसा तो हो नहीं रहा। तो स्टैटिस्टिक्स पे भरोसा करना मुझे नहीं समझ में आता कि ये लोग करते क्या हैं और ये अपनी मेथडोलॉजी को क्यों नहीं एक्सप्लेन करते। ध्यान रखिएगा। Thank you.